हेलो बच्चों, स्वागत है आपका sahitya Jyoti चैनल में। आज हम जिस पाठ को करने वाले हैं उसका नाम है मीरा के पद। आज हम इस पाठ से संबंधित जो प्रश्न उत्तर है उसे देखेंगे। यदि आपने बच्चों मीरा के पद को नहीं पढ़ा है, उसकी व्याख्या को नहीं देखा है, तो आप इसी प्लेलिस्ट के भीतर आपको इसकी जो पद की व्याख्या है वह आपको मिल जाएगी। तो आप पहले उसे देख लें ताकि प्रश्न उत्तर को अच्छे से हल कर सकें। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो बच्चों देखिए, आपके सामने अभ्यास प्रश्न आ चुका है। आइए हम इसे करने का प्रयास करते हैं। इसमें देखिए सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और उसके भीतर प्रश्न नंबर क, गिरधर का अर्थ है। इसके लिए आपको चार विकल्प दिए गए हैं। पहला गिरकर उठना, दूसरा गिरगिट, तीसरा कृष्ण और चौथा गिरी को धारण करने वाला। तो बच्चों गिरधर का अर्थ होता है गिरी को धारण करने वाला, किंतु गिरधर जो शब्द है वह हर किसी व्यक्ति के लिए नहीं इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि हर कोई साधारण व्यक्ति गिरी को यानी कि पर्वत को अपनी उंगली पर उठा नहीं सकता है, धारण नहीं कर सकता है। तो यह जो गिरधर शब्द है वह किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? खास करके कृष्ण के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए गिरधर का सीधा अर्थ है कृष्ण। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर ख देखते हैं। कृष्ण ने किसकी लाज बचाई? यहाँ पर भी चार विकल्प दिया गया है। पहला मीरा की, दूसरा द्रौपदी की, तीसरा ध्रुव की और चौथा प्रहलाद की। तो बच्चों आपको पता ही है कि कृष्ण ने भरी सभा में जब द्रौपदी का अपमान हो रहा था तो उनके वस्त्र को बढ़ाकर उनकी लाज बचाई थी, इसलिए इसका सही उत्तर दो द्रौपदी का होगा। ठीक है, आइए ग नंबर प्रश्न देते हैं। राजा हरिश्चंद्र किसके यहाँ काम किए थे? देखिए बच्चों, इसके लिए भी चार विकल्प दिया गया है। पहला माली के यहाँ, दूसरा कुम्हार के यहाँ, तीसरा डोम के यहाँ और चौथा ब्राह्मण के यहाँ। तो इसका सही उत्तर है डोम के यहाँ। राजा हरिश्चंद्र ने किसके यहाँ काम किया था? डोम के यहाँ। आइए घ नंबर प्रश्न देखते हैं। इंद्रासन पाने के चक्कर में पाताल कौन गया? इसके चार विकल्प हैं। पहला रावण, दूसरा मेघनाद, तीसरा बलि, चौथा कुंभकर्ण। तो पाताल पाने के चक्कर में जो है, इंद्रासन पाने के चक्कर में जो है वो बलि पाताल गया था। तो यहाँ पर तीसरा जो विकल्प है बलि, वह सही होगा। ठीक है, आइए हम आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर आ चुका है। आइए हम इसे करने का प्रयास करते हैं।
तो देखिए, पहला प्रश्न है, मीरा किसकी भक्तन थी? उत्तर देखिए, मीरा श्री कृष्ण की भक्तन थी। दूसरा प्रश्न, द्रौपदी की लाज किसने और कैसे बचाई? उत्तर, द्रौपदी की लाज कृष्ण ने उसकी वस्त्र बढ़ाकर बचाई। प्रश्न नंबर ग, कृष्ण के ओठों पर क्या सुशोभित होता है? उत्तर देखिए, कृष्ण के होठों पर मुरली सुशोभित हो रहा है। घ नंबर प्रश्न, गौवन के रखवारे किसे और क्यों कहा गया है? उत्तर, गौवन के रखवारे श्री कृष्ण को कहा गया है क्योंकि वे गायों की रखवाली करते हैं या करते थे। ठीक है, अंगा नंबर प्रश्न देखिए, विष से अमृत करे का क्या अर्थ है? उत्तर देखिए, विष से अमृत करे का अर्थ है विष को अमृत में बदल देना। ठीक है, या हाँ चलिए, विष्णु ने सागर मंथन के समय विष और अमृत की अदला बदली कर दानवों को मूर्ख बनाया था, तो इसीलिए कहा गया है कि विष से अमृत करे। आइए आगे के प्रश्नों को देखते हैं। तो देखिए, यहाँ पर बोधमूलक प्रश्न आ चुका है, आइए हम इसे हल करने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न, मीरा के नेत्रों में कृष्ण का कौन सा रूप बस चुका है? उत्तर, मीरा के नेत्रों में कृष्ण को मोहित करने वाला सांवला रूप बस चुका है। उनकी बड़ी बड़ी आंखें, श्यामल रंग, मोर पंख सजा पंख सजा मुकुट, मोर पंख सजा मुकुट, मकरा के आकृति का कानों में सजा कुंडल, ललाट पर लाल रंग का टीका, होठों पर बांसुरी, गले में वैजयंती माला, कमर में लटकती छोटी सी घंटी और पाँव में सुंदर पायल कृष्ण को एक आकर्षक रूप प्रदान कर रहे हैं और यही रूप मीरा के नेत्रों में बस चुका है। यानी कि यहाँ पर श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का वर्णन किया गया है। आइए ख नंबर प्रश्न देखते हैं, कृष्ण ने अपने किन किन भक्तों की रक्षा कैसे की? उत्तर देखिए, कृष्ण ने अपने भक्तों द्रौपदी, प्रहलाद और गजराज की रक्षा की। उन्होंने द्रौपदी की साड़ी को बढ़ाकर उसकी लाज बचाई। वहीं नरसिंह अवतार धारण कर हिरण्यकश्यप का वध कर अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा की। इसके साथ ही डूबते गजराज को पानी से बाहर निकालकर उसके प्राण बचाए। तो यहाँ पर तीन भक्तों के नाम बताए गए हैं और कैसे उसकी रक्षा की गई है वह भी बताया गया है। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए आगे के प्रश्न आ चुके हैं।
तो ग नंबर प्रश्न, गोकुल के प्रभात का वर्णन कीजिए, यानी गोकुल में जब सुबह होती है तो कैसा दृश्य होता है उसका वर्णन करना है। उत्तर देखिए, रात के समाप्त होते ही, ठीक है, यहाँ होते ही होगा, चारों ओर उजियाला फैल गया है, सभी घरों के दरवाजे खुल गए हैं, गोपियाँ दही मथ रही हैं और उनके हाथों में कंगन की झनकार सुनाई दे रही है। भोर होने के साथ ही नंद के द्वार पर देवताओं और ग्रामवासियों की पंक्तियां लग गई हैं। गांव के सभी ग्वाल बाल कोलाहल मचा रहे हैं और जय जयकार कर रहे हैं या जयकारा लगा रहे हैं। इसके साथ ही गाय चराने वाले सभी बालक हाथ में मक्खन रोटी लेकर खा रहे हैं। यानी जो गोकुल में सुबह होते ही क्या दृश्य होता है, वहाँ क्या स्थिति होती है, उसका वर्णन किया गया है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। करम गति द्वारे नहीं टारे के संदर्भ में मीरा किन किन उदाहरणों को प्रस्तुत करती है? उत्तर देखिए, करम गति टारे नहीं टरे, पंक्ति ये वाली होगी, यहाँ द्वारे नहीं होगा, टारे होगा, ठीक है। करम गति टारे नहीं टरे के संदर्भ में मीरा ने राजा हरिश्चंद्र, पांडवों और राजा बलि के उदाहरण को प्रस्तुत किया है। कभी भी सत्य का साथ नहीं छोड़ने वाले राजा हरिश्चंद्र को एक डोम के घर में नौकरी करनी पड़ी। वहीं पांचों पांडवों समेत कुंती को हिमालय पर्वत में अपनी हड्डियों समेत गल जाने के लिए बाध्य होना पड़ा, जबकि इंद्रासन की आकांक्षा में यम करने वाले, ठीक है, इंद्रासन की रक्षा में यज्ञ करने वाले, यहाँ यज्ञ यज्ञ करने वाले राजा बलि को पाताल में धंस जाना पड़ा। तात्पर्य है कि यह सब उसके भाग्य में लिखा हुआ था, यानी यह सब उनके भाग्यों में ही लिखा हुआ था, तो भाग्य की गति से कोई भी नहीं बच सकता है। आइए हम आगे के प्रश्नों को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ ससंदर्भ व्याख्या करने वाले प्रश्न आ चुके हैं। पहला, उठो लाल जो भोर भई है सुरनर ठाढ़े द्वारे, ग्वाल बाल सब करत कोलाहल जय जय शब्द उचारे। तो इन पंक्तियों की ससंदर्भ व्याख्या करनी है तो देखिए उत्तर, प्रस्तुत पंक्तियों में गोकुल के भोर का वर्णन किया गया है। माता यशोदा श्री कृष्ण से जाग जाने का आग्रह करती हैं क्योंकि सुबह हो चुकी है और सभी मनुष्य और देवतागण उनकी वंदना के लिए द्वार पर जुट गए हैं। सवेरा होने के साथ ही गोकुल के समस्त ग्वाल बाल कृष्ण की जय जयकार के साथ कोलाहल कर रहे हैं।
ब नंबर देखिए इसी व्याख्या वाले प्रश्न में से, यज्ञ किया बलि से लेन इंद्रासन से पताल धरे, मीरा के प्रभु गिरधर नागर विष से अमृत करे। तो इस पंक्ति की भी हमें व्याख्या करनी है। उत्तर देखिए, राजा बलि बहुत ही शक्तिशाली थे जो इंद्र के आसन को प्राप्त करने के लिए यज्ञ किए थे, लेकिन उनकी अंतिम परिणति मृत्यु के रूप में हुई। तात्पर्य है कि महान से महान व्यक्ति भी इस संसार में अपने भाग्य का लेखा नहीं मिटा सकता। एकमात्र श्री कृष्ण ही हैं जिन्होंने अपने सामर्थ्य से देवों के भाग्य में आए विष को अमृत में बदल दिया। अतः उनकी महत्ता से इनकार नहीं किया जा सकता। इसी कारण मीरा के आराध्य श्री कृष्ण हैं। आइए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए व्याकरण आ चुका है। निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध रूप लिखिए। यहाँ पर कुछ अशुद्ध दिए गए हैं और उसका शुद्ध करना है। तो देखिए अशुद्ध यानी कि गलत दिया गया है, उसका सही करना है। तो यहाँ पर शोभित, तो देखिए किस तरह लिखा जाता है, शब्द शब्द, कारण कारण, शरीर शरीर, सतवादी, सत्यवादी। यहाँ पर देखिए ख नंबर, शब्दों का पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो इसमें नंदलाल पहला है, ठीक है, नंदलाल, नीर, शरीर, रजनी, विष, यानी इन पांच शब्दों के पर्यायवाची आपको लिखने हैं। तो देखिए यहाँ पर नंदलाल, नंदलाल का कृष्ण, कन्हैया, गोपाल, नीर का जल, पानी, आब, शरीर का तन, काया, देह, रजनी का रात, निशा, रात्रि, विष का जहर, हलाहल, गरल। तो बच्चों मैं हमेशा हर कक्षा में ये बताती हूँ कि जब भी आपको पर्यायवाची शब्द या विलोम शब्द मिले तो उसे एक जगह इकट्ठा करने का प्रयास करें। हर पाठ में आपको जितने भी पर्यायवाची विलोम मिलते जाएं उसे आप एक ही जगह इकट्ठा करते जाएं, जिससे आपको याद करने में भी आसानी हो और आपके पास एक संग्रह बन जाए, तो उससे आपको आगे चलकर बहुत ही सुविधा होगी। आइए आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर ग नंबर प्रश्न विलोम शब्द लिखने के लिए दिया गया है। तो अमृत का विष, पाताल का आकाश, भक्त का प्रभु, गोरी का सांवरी और दूध, दही का दूध। ये आपका हो गया विलोम शब्द। यहाँ पर देखिए निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करें। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, आपको इनके अर्थ लिखने हैं और वाक्य में प्रयोग करने हैं। तो देखिए पहला शब्द है गिरिधर। गिरधर का गिरि को धारण करने वाले कृष्ण। तो वाक्य देखिए, गिरिधर ने अपनी उंगली पर पर्वत को धारण किया। दूसरा शब्द है गजराज। गजराज का अर्थ होता है हाथी। कृष्ण ने गजराज को पानी में डूबने से बचाया था। पीर, पीड़ का होगा पीड़ा।
कृष्ण ने अपने भक्तों के पीर को दूर किया। माखन, माखन का मक्खन, गोपाल को माखन रोटी पसंद है। इंद्रासन का इंद्र का आसन अर्थ है। राजा बलि ने इंद्रासन की प्राप्ति के लिए यज्ञ किया। तो यहाँ पर ये आपको दिया गया है कि अर्थ लिखकर वाक्य प्रयोग करें, तो यहाँ पर अर्थ दे दिया गया है तो उसे लिखना है। तो चलिए बच्चों आगे देखते हैं। ये जो पाठ है ये ख़त्म हो चुका है। इसी के साथ धन्यवाद।